हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका, आपकी गार्डनर दोस्त। आज आपसे कनेर के बारे में बात करूंगी। कनेर के देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं ये फ्लावर्स। कनेर जो है वो हॉट एरियाज का प्लांट है, बिल्कुल सन पसंद करता है ये, और डेजर्ट वगैरह का हमारे राजस्थान में बहुत अच्छा उगता है ये। और वैसे भी हर जगह जहाँ इसको आपको पानी भी कम देना पड़ता है और केयर भी ये ज़्यादा नहीं मांगता है, इस तरह का है। रोड साइड्स वगैरह पे उगते हैं और गार्डन में भी जहाँ आपको रफ टफ प्लांट लगाना है वहाँ आप इसको लगा सकते हैं। और ये दो वैरायटीज़ आती हैं, एक इसकी देसी वैरायटी आती है, वो बहुत लंबे लंबे पौधे जाते हैं और उनके फ्लावर्स भी थोड़े अलग तरह के होते हैं, पत्तियाँ बहुत लंबी लंबी होती हैं। इनकी जो पत्तियों की शेप है ना, इसे लेंस शेप कहते हैं। और ये बड़ी रफ लेदरी सी पत्तियाँ होती हैं, क्योंकि ये डेजर्ट का प्लांट है इसलिए लेदरी होती हैं कि उनसे वाटर लॉस नहीं हो, ऐसी मैकेनिज्म उनमें होता है। तो वो बहुत लंबे लंबे जाते हैं, देसी होते हैं, उनमें भी रंग काफ़ी आते हैं, रेड मजेंटा कलर वगैरह। ये जो मेरे पास वैरायटीज़ हैं ये हैं ड्वार्फ वैरायटीज़, और इनके फ्लावर्स भी देखिए थोड़े उनसे छोटे हैं और ये येलो थोड़ा सा टॉल वैरायटी है, उन जो दूसरे वाले दोनों हैं उनसे ये थोड़ी टॉल है। और देखिए इसकी पत्तियां भी दूसरे वालों से थोड़ी सी लंबी हैं। और ये येलो कनेर है, मुझे येलो कनेर कम मिलता है, मुझे मिल गया, हमारे यहाँ कम मिलता है, मुझे बाकी पता नहीं। लेकिन इसकी क्या है क्वालिटी है कि इसके फूल नीचे की तरफ झुके रहते हैं, ये बाकी दोनों के फ्लावर्स यूँ ऊपर रहते हैं, इस येलो वाले के थोड़े नीचे, लेकिन फिर भी मुझे येलो कलर बहुत प्यारा लगता है। तो ये देखिए कितने खूबसूरत मजेंटा डार्क पिंक कलर है, ये कितना खूबसूरत है। और ड्वार्फ वाले की पत्तियां थोड़ी छोटी और कम लेदरी होती हैं, बहुत खूबसूरत लगता है। इसकी मेन चीज़ मैं बताऊं आपको, जब आप इसको नर्सरी से लेके आएँ तो हमेशा ऐसा पौधा लें। देखिए ये फूल ऊपर करते हैं तो कितने खूबसूरत रहते हैं, थोड़े से झुके रहते हैं इसके फ्लावर्स। तो जब आप ये पौधा लेके आएँ तो आप ये देखें कि एक गमले में लाएं या थैली में जो भी लगा हुआ लाएं, एक पॉट में एक ही कलम लगी हो, एक ही पौधा लगा हुआ होना चाहिए। कई बार ये लोग क्या करते हैं, एक ही पॉट में तीन चार जो है कटिंग्स लगा देते हैं और वो ग्रो हो जाती हैं और पौधा बुशी हो जाता है और हमें लगता है, लेकिन हमें एक ही पौधा लगा हुआ लाना चाहिए। फिर वो धीरे धीरे मैच्योर होता है और उसका मेन स्टेम मोटा होता है तो पौधे की शेप ज़्यादा अच्छी आती है, तो इसलिए, और वो अच्छी तरह ग्रो करता है और अच्छा मैच्योर होता है वो प्लांट। तो इसलिए ये देख के लाएं कि जब भी लाएं एक गमले में एक ही जो है वो पौधा लगा हुआ होना चाहिए। और फिर जब हम इसको लगाते हैं तो ज़मीन में भी जब हम लगाएं तो इसको थोड़ी सी क्लेई सॉइल पसंद है, मतलब बहुत ज़्यादा, जैसे मैं कहती हूँ स्पेशली जब मैं पॉट में बात करती हूँ तो मैं कहती हूँ कि well drained, very well drained soil बनाएं। ये तो देखिए ऊपर मैंने ये खाद दी हुई है, खाद की एक लेयर। अब फरवरी में अच्छी सी खाद देनी चाहिए इनको, क्योंकि अब इनका सीज़न आ गया। अब इस खाद के ऊपर एक लेयर मिट्टी की और डाल दूंगी ताकि ये खाद पानी के साथ बाहर नहीं गिरे। तो इसकी जो मिट्टी हम बनाएंगे वो वेरी वेल ड्रेन नहीं बनाएंगे, इसको थोड़ी सी क्ले हार्ड सॉइल पसंद आती है, थोड़ी सख्त हो मिट्टी, ऐसी मिट्टी इसको पसंद आती है। तो इसकी मिट्टी जब हम बनाएंगे तो इसमें हम क्या करेंगे, वैसे मिट्टी उसको फर्टाइल पसंद है तो इसकी मिट्टी बनाते वक्त हम एक हिस्सा मिट्टी मिलाएंगे और एक हिस्सा उसमें खाद मिलाएंगे, मतलब आधी मिट्टी आधी खाद ले लेंगे। और दो चार मुट्ठी अगर रिवर सैंड मिलानी है तो मिला दें, पॉट में लगा रहे हैं तो। बाकी अगर नहीं भी मिलाएंगे तो आप खाली मिट्टी और खाद को मिला के लगाएंगे तो ये पौधा, क्योंकि इसकी मिट्टी थोड़ी सख्त रहनी चाहिए, फ्री फ्लोइंग जैसे मैं अपने गमलों की मिट्टी दिखाती हूँ वैसी नहीं होनी चाहिए इसकी मिट्टी। अभी मैं इसलिए नहीं दिखा पा रही हूँ कि एक तो ऊपर खाद दी हुई है और दूसरा अभी मैंने पानी दिया है तो वो अभी आपको पता नहीं चलेगा कि मिट्टी इसकी थोड़ी सख्त रहनी चाहिए, ऐसी मिट्टी बनाएं। फिर उसमें थोड़ी सी नीम खली डाल दें, एक मुट्ठी अगर बारह इंच के गमले में लगा रहे हैं, और थोड़ा सा फंजीसाइड पाउडर डाल दें। वैसे इसमें पेस्ट वगैरह का अटैक कम होता है, लेकिन फिर भी जब आपको लगे कि इसमें कोई एफिड दिख रहा है या कोई स्पाइडर माइट जाला सा कोई दिख रहा है, कुछ है, कोई लग रहा है कि ऐसा कुछ है, तो फिर इसमें नीम ऑयल का स्प्रे कर दें। नीम ऑयल का स्प्रे जब भी आप करें तो दो तीन दिन के अंतर में दो तीन बार लगातार करें, ताकि ये जो है जो ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड्स हैं, ये ऐसा नहीं है कि आपने एक बार दे दिया और उसका असर हो जाएगा। इनको असर करने में इनको थोड़ा सा बार बार देना पड़ता है तो ये असर करता है। और वैसे अगर हम इसको देते हैं कि पौधे को वैसे महीने में एक बार दे दें तो उसमें फिर आपको एक बार ही देना है बस, उसमें बार बार नहीं देना है। तो और ये बहुत सन लविंग प्लांट है, इसको जो है वो जो है वो सनी एरिया पसंद है, फुल सन वाला एरिया इसको पसंद है। अगर आप इसको आ, कम धूप वाली जगह में रखेंगे तो फिर इसमें आ, फूल नहीं आएंगे या फिर छोटे से फूल आएंगे या थोड़े कम फूल आएंगे। और दूसरा क्या है, एकदम बीच में इसको जैसे गमले में लगाया है तो अगर हम लगा देंगे तो इसको इधर उधर गिरता रहेगा, तो थोड़ा किसी दीवार वगैरह के साथ इसको लगाएं तो उससे एक फ़ायदा और होता है, स्पेशली विंटर्स में, कि जब दिन में धूप पड़ती है तो वो दीवार गर्म हो जाती है और रात को जब ठंड पड़ती है तो वो दीवार में जो गर्मी समाई हुई होती है वो इस पौधे को मिलती रहती है। तो इसको दीवार के साथ कहीं लगाएं तो ये आ, अच्छा रहता है और सर्दियों में ये फ्रॉस्ट से भी बचा रहता है। अगर आपके यहाँ ज़्यादा फ्रॉस्ट पड़ता है तो इसको सर्दियों में थोड़ा सा कोई कवर्ड जगह में या फिर ऐसी जगह जहाँ जिस दीवार पे सारा दिन धूप पड़ती है उसके साथ में इसको रख दें तो वो अच्छा रहता है। इसकी लाइट और सन की रिक्वायरमेंट बहुत हाई होती है। अच्छा, दीवार के साथ रखने से जैसे ये पौधा थोड़ा लंबा होता है और हल्का सा डेलिकेट तो नहीं कह सकते, लेकिन बल्कि सा होता है, तो इसको जो है ज़्यादा हवा वगैरह से भी प्रोटेक्शन मिल जाता है दीवार के साथ। ज़्यादा हवा बहती है तो टूटने का डर रहता है, बहुत तेज़ बारिश आए तो भी टूटने का डर रहता है। तो किसी चीज़ के सहारे लगा रहे तो उसका भी जो है वो सही रहता है। अगर इसमें मैंने कहा जैसे इसको सनलाइट कम मिलेगी तो इसमें जो फूल हैं वो कम आएंगे और धीरे धीरे कभी आ गए, ऐसे बहुत मुश्किल से आते हैं। तो इसलिए इसको जो है वो सन में रखना है आपको। खाद की जब मैं बात करती हूँ तो इसको आपको फरवरी में अच्छी सी खाद देनी है बहुत अच्छी तरह से। और फिर जब इसके जैसे ये ब्लूम्स आके चले जाएंगे, वैसे तो ये जैसे गर्म इलाकों में जब ये लगता है तो इसमें सारा साल ही आते रहते हैं फूल थोड़ी थोड़े दिनों बाद, लेकिन इसकी कटिंग जो है जैसे विंटर्स में इसके फ्लावर वगैरह इतने नहीं आते हैं, तो विंटर्स शुरू होने से पहले अपने पौधे की अच्छी तरह कटिंग कर दें, या जब विंटर ख़त्म हो रहे होते हैं फरवरी के शुरू में कटिंग कर दें, आपको अपने पौधे की शेप देनी है। वैसे विंटर जब शुरू होने से पहले मेरे ख्याल अगस्त सितंबर में अगर आप इसकी कटिंग करें तो बहुत अच्छा रहता है। और कटिंग भी क्या है कि आप बहुत ज़मीन में लगा हुआ है पुराना पेड़ है तो बहुत नीचे से भी कटिंग इसकी कर सकते हैं। और अगर आपका छोटा पेड़ पौधा है तो आप बस ऊपर ऊपर से जो एक एक दो दो इंच ऊपर से कटिंग कर देंगे तो वो और घना होगा और बहुत ज़्यादा ब्लूम्स आएंगे। और अगर बहुत ज़्यादा नीचे से कर देंगे ना कटिंग आप गमले में लगे हुए पौधे में, तो उसमें वो लंबी लंबी सी ब्रांचेज आएंगी, लेगी हो जाएंगी वो और उनमें फूल लगेंगे। तो गमले में अगर लगा हुआ है तो बेस्ट ये रहता है कि आप दो दो इंच की, तीन तीन इंच की थोड़ी थोड़ी ब्लूम जो है वो प्रूनिंग करें, ताकि ये जो फ्लावर लगी हुई डंडियाँ हैं ना, फ्लावर स्पेंट होने के बाद बस इनको काटें तो आपका पौधा बहुत अच्छे और ज़्यादा जो है वो फूल देगा। और जैसे मैंने कहा इसको न्यूट्रिएंट रिच सॉइल पसंद है, तो जैसे इसका फ्लावरिंग सीज़न है आजकल तो हर दस दिन में एक बार इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र दे देती हूँ मैं, तो आप इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र देते रहें। तो सिंगल कटिंग जैसे मैंने कहा इसकी लगी होनी चाहिए, उसका भी आप ध्यान रखें। अगर ज़्यादा कटिंग वाला होगा तो फिर जैसे मैंने कहा, अब मैं बीच में ये बात याद आ गई तो शायद मैं दोहरा रही हूँ इसको, तो एक सिंगल कटिंग वाला लें तो वो ज़्यादा अच्छी तरह ग्रो करता है। अगर आपको इसको रिपॉटिंग वगैरह करनी है तो, और अच्छा कटिंग लगाने के लिए भी फरवरी का सीज़न बहुत अच्छा होता है। मार्च में भी इसकी, अभी भी आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं। कटिंग लगाने के लिए जो है ऊपर की चार पाँच इंच की जो है वो कटिंग ले लें आप। ये फ्लावरिंग जो स्टॉक है ना, इससे थोड़ा नीचे से फ्लावर्स को हटा दें और पाँच छः इंच की कटिंग ले लें और इसको आप किसी भी नॉर्मल मिट्टी वाले, आधी मिट्टी आधी खाद वाले मिक्सचर में इसको लगा दें, थोड़ा सा रूटिंग हार्मोन लगा के। मैं उस पर भी आपको वीडियो बना के दिखाऊंगी। और री अच्छा, जब वाटर की अगर अब इसको इसको हम बात करें तो पानी सर्दियों में तो इसको आपको कम पानी देना है, थोड़ा ड्राई साइड में ही रखना है। और जब आजकल जैसे फ्लावर आ रहे हैं तो इसकी मिट्टी को हमेशा हमें मॉइस्ट ही रखना है। और स्पेशली जब फ्लावर आ रहे होते हैं तो क्या होता है, कम पानी दें तो फ्लावर जो है वो सूखने का डर रहता है। और इसकी मिट्टी में थोड़ा सा आप जो है एग्रीकल्चरल चौक पाउडर आता है, वो एक एक चम्मच अगर फरवरी में इसके गमलों में डाल दें तो अच्छा रहता है। नहीं है तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। और इसको थोड़ा सा जो है वार्म, मतलब जो अपना टैप का पानी होता है वही देना होता है, बहुत ज़्यादा ठंडा पानी नहीं देना। सर्दियों में भी आप देखना बहुत ज़्यादा ठंडा पानी मत देना, वो इसको टॉलरेट नहीं होता है इस प्लांट को। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। अब सर गर्मियों में तो मैं अब जैसे और पौधों को पानी देती हूँ तो दिन में एक बार इनको पानी देना हो जाता है। और स्पेंट फ्लावर्स को आप हटाते रहें और उससे पौधा अपना सुंदर भी लगता है। अगर उसमें सूखे हुए फ्लावर लगे रहते हैं तो पौधा अच्छा भी नहीं लगता है। और फर्टिलाइज़र का मैंने बता दिया आपको, फरवरी में अच्छी तरह से, जैसे मैंने अभी आपको दिखाया भी था कि मैंने अच्छी तरह से इसको फर्टिलाइज़र दे रखा है। तो फ्रेंड्स ये था कनेर के बारे में। ये ड्वार्फ वाले कनेर अगर आपके पास नहीं है तो ये टेरेस गार्डन के लिए, गर्मियों की फ्लावरिंग के लिए बहुत खूबसूरत प्लांट है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Okay friends, bye.